हेलो स्टूडेंट्स, अब हम पढ़ेंगे 2019 में जो IIT-JAM का एग्ज़ाम हुआ था उसको और हम सॉल्व कर लेते हैं। ओनली 30 क्वेश्चंस हम करेंगे, ठीक है। कल एग्ज़ाम है तो मैं शॉर्ट वीडियो इसलिए बना रही हूँ ताकि आपको पता चल जाए कि अगर ऐसा कोई क्वेश्चन मिल जाता है आपका रिपीटली सॉल्व हो जाए वो क्वेश्चन, ठीक है। ये क्वेश्चन बहुत छोटी रहेगी और ट्रिक्स में रहेगी ताकि आपको ज़्यादा काम ना करना पड़े। एक ये वीडियो देख लीजिए, आपको क्वेश्चंस के लिए बहुत ज़्यादा आसानी होगी, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन करेंगे, हमारा कौन सा क्वेश्चन है ये? This is particular your IIT-JAM exam चल रहा है। IIT-JAM तुम्हारा कल एग्जाम है। First of all, all the best for your exam and we will solve the two nine, uh, two thousand nineteen का जो IIT-JAM का एग्जाम हुआ था उसके हम कुछ क्वेश्चंस करेंगे। ओनली 30 क्वेश्चंस करेंगे जो आप दिमाग में भी रख सको। ये काफ़ी, अ, कम टाइम है इसलिए मैं बहुत छोटी वीडियो बनाऊंगी, ठीक है। Don't worry about it. Video को हम ऊपर शिफ्ट कर लेते हैं। देखो फर्स्ट क्वेश्चन जो पूछ रहा है, सबसे पहला जो क्वेश्चन हमारे पास है, फर्स्ट क्वेश्चन को देखो ध्यान से। फर्स्ट क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि हमें यूनिट्स दी गई हैं for a reaction A plus B का रिएक्शन दिया गया है जिसमें यूनिट्स प्रोवाइड की गई हैं as mole per litre per second. देखो एक छोटी सी बात ध्यान से सुनो, जितने भी ऑर्डर ऑफ रिएक्शन के क्वेश्चन होंगे, जितने भी ऑर्डर ऑफ रिएक्शन के क्वेश्चन होंगे, उन क्वेश्चन को आप यूनिट से पहचान सकते हो। तो यूनिट से कैसे पहचानोगे, मेरी बात ध्यान से सुनो। अगर तुम्हारे पास आता है ज़ीरो ऑर्डर का रिएक्शन, ज़ीरो ऑर्डर का रिएक्शन होता है तो उसकी यूनिट हमेशा क्या होती है, मोल पर लीटर और पर सेकंड। मेरी बात ध्यान सुनो, जितने भी तुम्हारे, अ, रिएक्शंस होते हैं, इन रिएक्शन का ऑर्डर निकालना, क्यों इतना दिमाग खर्च करते हो अपना, जब तुम्हें यूनिट से आंसर मिल सकता है तो तुम्हें क्या करना है, सिर्फ यूनिट्स देखनी है उस क्वेश्चन की। तो इस यूनिट में, इस क्वेश्चन में देखो यूनिट्स देखो क्या है, मोल पर लीटर पर सेकंड इसकी यूनिट है। तो यहाँ से तुम्हें डायरेक्टली पता चल रहा है कि ये क्या है, जीरो ऑर्डर का रिएक्शन है। तो इसके लिए क्यों दूसरे फंडे लगा रहे हो जब तुम्हें डायरेक्टली पता चल रहा है इसमें कि जो हमारा रिएक्शन है दैट इज जीरो ऑर्डर का रिएक्शन है। तो इसको तुम पुटअप कर देना, दैट इज your first answer हो जाएगा तुम्हारा ये, ठीक है। अब देखो ये तो तुम्हें पता चल गया, चलो ये मैम ने तो ये बता दिया जीरो ऑर्डर, ये तो पता चल गया। अब फर्स्ट ऑर्डर की देखो, फर्स्ट ऑर्डर की जो यूनिट है, देखो हमेशा आपको ऐसे ही चलना है। अगर तुम्हारा कोई भी रिएक्शन क्या है जीरो ऑर्डर का, अगर तुम्हारा कोई रिएक्शन है तो जीरो ऑर्डर की मैंने यूनिट बता दी है, that is mole per litre हो जाता है और पर सेकंड होता है। ये बात हमेशा याद रखना है। पर सेकंड जो है सबके पीछे लगेगा। अगर तुम्हारा फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है, ठीक है, फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है तो उसकी यूनिट क्या होती है, पर सेकंड होती है, ठीक है। उसकी यूनिट क्या होती है, पर सेकंड होती है। जो तुम्हारे पास सेकंड और जो कौन सा तुम्हारा सेकंड ऑर्डर का रिएक्शन है उसको और मैं बता देती हूँ आपको, ठीक है। वैसे ही चलना है। जीरो ऑर्डर के जस्ट अपोजिट क्या है तुम्हारी सेकंड ऑर्डर की है। देखो जो तुम्हारे पास जीरो ऑर्डर का रिएक्शन था उसकी यूनिट क्या थी तुम्हारे पास, मोल थी, पर लीटर था और पर सेकंड था। तुम्हारे पास क्या था, पर लीटर था और एक तुम्हारे पास क्या है, पर सेकंड था। ये तुम्हारी जीरो ऑर्डर की थी। तो जो तुम्हारी सेकंड ऑर्डर का रिएक्शन होता है, जो तुम्हारा क्या होता है, सेकंड ऑर्डर का जो तुम्हारा रिएक्शन होता है उसकी यूनिट देखो सेकंड ऑर्डर की रिएक्शन की उल्टी होती है। इसमें क्या है, जीरो ऑर्डर में क्या है, पर लीटर है, तो इसमें क्या हो जाएगा, पर मोल हो जाएगा। तो इसमें क्या हो जाएगा तुम्हारा, पर मोल हो जाएगा, यानी पर मोल लिख दिया मैंने इसको, लीटर लिख देंगे और इसको ये क्या हो जाएगा हमारा पर सेकंड हो जाएगा। क्योंकि ये हमेशा याद रखना है, ज़ीरो ऑर्डर की जो यूनिट्स होती हैं वो फर्स्ट, ज़ीरो ऑर्डर की जो यूनिट्स होती हैं वो सेकंड ऑर्डर की यूनिट्स के जस्ट अपोजिट होती हैं। तो ज़ीरो ऑर्डर में क्या आता है हमारा पर लीटर आता है। तो वैसे ही जो सेकंड ऑर्डर का रिएक्शन होता है जस्ट अपोजिट होता है, उसमें क्या हो जाएगा पर मोल हो जाएगा। और ऐसे ही तुमने क्या करना है, थर्ड ऑर्डर का जो तुम्हारा रिएक्शन होगा वो भी क्या होगा, जस्ट एक तुमने डिजिट इंक्रीज कर देना है, इसमें पर वन है तो उसमें पर का स्केयर टू हो जाएगा तुम्हारे पास, ठीक है। इसमें क्या हो जाएगा पर मीटर, क्या है ये पर मीटर का स्केयर तुम्हारे पास हो जाएगा, पर मोल का स्केयर, सॉरी पर मोल का स्केयर हो जाएगा। एंड ये तुम्हारे पास क्या हो जाएगा लीटर का स्केयर हो जाएगा और ये तुम्हारे पास क्या होगा पर सेकंड का पर सेकंड होगा। तो ये हमेशा याद है, जितने भी तुम्हारे ऑर्डर ऑफ रिएक्शंस होते हैं उन रिएक्शंस में सिर्फ यूनिट्स याद रखो। जीरो ऑर्डर की यूनिट्स डायरेक्टली याद रखना है, मोल पर लीटर पर सेकंड हो जाएगी। जो फर्स्ट ऑर्डर है उसकी पर सेकंड होती है और सेकंड ऑर्डर क्या होती है जस्ट अपोजिट होती है। उसके बाद तुमने एक डिजिट इंक्रीज कर देना थर्ड ऑर्डर के लिए। नेक्स्ट रिएक्शन तुम्हारे पास होता है स्पॉन्टेनिटी ऑफ रिएक्शन के लिए तुमसे ग्राफ पूछा गया है, यानी स्पॉन्टेनिटी ऑफ ग्राफ के लिए तुम्हें बताना है। That is your second question. तुम्हें समझ में नहीं आ रहा है तो मैं आपको बता देती हूँ फिर से, देखो पढ़ सकते हो आप। Thermodynamic criteria for spontaneity of a process in a system, जहाँ पे क्या कंडीशन दिया, constant volume and constant temperature तुम्हें प्रोवाइड किया है। That particular condition constant temperature और कांस्टेंट वॉल्यूम तुम्हें प्रोवाइड किया गया, यानी कांस्टेंट वॉल्यूम और कांस्टेंट टेम्परेचर की कंडीशन में कौन सा स्पॉन्टेनिटी को एक्सप्लेन करेगा, ये बात तुम्हें याद रखना है। जो तुम्हारे पास कर्ल जी होता है, कर्ल जी में क्या होते हैं कांस्टेंट, क्या क्या होते हैं, प्रेशर और टेम्परेचर उसमें कांस्टेंट होता है, और इसमें क्या होती है ज़ीरो जो होती है always greater than equal to होती है, मतलब डेल्टा जी हमेशा क्या होती है नेगेटिव होती है फॉर स्पॉन्टेनियस रिएक्शंस के लिए। लेकिन जो तुम्हारे पास ये चार टर्म्स याद रखनी है आपने, जो तुम्हारी इंटरनल एनर्जी होती है उसमें चेंज जो होता है हमेशा क्या होता है नेगेटिव होता है। जो तुम्हारी एच होती है that is enthalpy जो होती है उसमें भी चेंज हमेशा नेगेटिव होता है, लेकिन उनके कांस्टेंट याद रखनी। ये इक्वेशन हमेशा आपको सबके लिए याद रखनी है, किसी भी क्वेश्चन को पूछ सकता है वो। लेकिन इस क्वेश्चन में क्या मेंशन किया गया है वो क्वांटिटी बताओ जो स्पॉन्टेनिटी ऑफ क्राइटेरिया को शो करती है, जिसमें क्या है कांस्टेंट वॉल्यूम है और कांस्टेंट टेम्परेचर है। बट ये वाली जो मैंने इक्वेशन लिखी है वो डेल्टा जी की लिखी है। डेल्टा जी में क्या कांस्टेंट होता है, प्रेशर और टेम्परेचर कांस्टेंट होता है, यानी इसके बॉटम पे क्या लिखा होगा प्रेशर और टेम्परेचर लिखा होगा, तब ये क्या शो करती है क्वांटे जो स्पॉन्टेनियस ऑफ क्राइटेरिया है उसको फॉलो करती है, जब डेल्टा जी हमारी क्या होती है नेगेटिव होती है। लेकिन ये किसके लिए होती है, सिर्फ डेल्टा जी के लिए होती है। मैं क्वेश्चन में पूछा है कांस्टेंट वॉल्यूम, जब कांस्टेंट वॉल्यूम होता है तब हमारे पास होती है हेल्महोल्ट्ज फ्री एनर्जी, जिसमें क्या होता है वॉल्यूम और टेम्परेचर दोनों कांस्टेंट होते हैं, greater than equal to zero. तो ये कंडीशन हमारी फॉलो होती है। ये होती है गिब्स हेल्महोल्ट्ज एनर्जी में जो चेंज होता है, थर्ड ऑप्शन जो आएगा आपका change in Helmholtz free energy, वो कब होती है, change in हेल्महोल्ट्ज फ्री एनर्जी होता है वो कब होता है? जब वॉल्यूम और टेम्परेचर हमारे दो चीज़ कांस्टेंट रखी जाती है। जब वॉल्यूम और टेम्परेचर आपकी दो चीज़ें कांस्टेंट रखी जाती हैं उस टाइम पे आपका स्पॉन्टेनिटी का ये क्राइटेरिया फुलफिल होता है। ये मैंने आपको दो बता दी है, अब मैं एक एंट्रोपी का और बता दूँ आपको। किसी भी रिएक्शन के लिए जो हमारे पास एंट्रोपी होती है, चेंज इन एंट्रोपी जो होता है वो ऑलवेज हमेशा क्या होता है तुम्हारा पॉजिटिव होता है। यानी एंट्रोपी में जो चेंज होता है वो ऑलवेज पॉजिटिव होता है। बाहर क्या क्या कांस्टेंट हो सकता है? यू और वी कांस्टेंट हो सकते हैं। एक और होता है स्पॉन्टेनिटी का क्राइटेरिया एंट्रोपी का, और यहाँ पे क्या हो जाएगा? एच और पी दोनों कांस्टेंट हो जाएंगे, ग्रेटर देन इक्वल टू ये क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। यानी ये हमेशा क्या होती है? पॉजिटिव होती है। यानी एंट्रोपी में चेंज जो होता है, चेंज इन एंट्रोपी जो होता है वो क्या होता है? ऑलवेज पॉजिटिव होता है। स्पॉन्टेनिटी ऑफ क्राइटेरिया, यानी स्पॉन्टेनिटी का क्राइटेरिया आपके पास अगर दिया गया है तो वो हमेशा क्या होता है? पॉजिटिव होता है। यानी ग्रेटर देन इक्वल टू क्या होता है? वो जीरो होता है। एच के साथ जो यू के साथ हमेशा क्या होता है? वी कांस्टेंट होता है। यू वी से आप याद रख सकते हो, that is you क्या है? इंटरनल एनर्जी है, उसके साथ वॉल्यूम कांस्टेंट होता है। और जो एंथैल्पी जब आप कांस्टेंट करते हो तो उसके साथ हमेशा आपके पास क्या होता है? प्रेशर होता है, that is greater than equal to क्या होता है? हमेशा जीरो आपके पास होता है। तो इस तरह से आप निकाल सकते हो इस ऑप्शन के थ्रू। आप मैंने चार ऑप्शंस बता दिए, अगर ऐसा कोई ऑप्शन आता है तो, तो आप निकाल सकते हो। नेक्स्ट इसमें क्या पूछा है? सी ओ टू है, उसके लिए वाइब्रेशन बैंड्स पूछे हैं कि कौन कौन से आई एक्टिव होंगे। इस क्वेश्चन को आप ध्यान से पढ़ सकते हो। The number of vibration mode of carbon dioxide molecule that can be detected using I R spectroscopy. तो इसने क्या पूछा है? I R spectroscopy से कौन कौन से एक्टिव होंगे, यानी I R spectroscopy में आपके पास चार मोशन होते हैं। एक तो आपके पास क्या होता है? सिमेट्रिक स्ट्रेच होता है। पहले दो बता देती हूँ मैं। जो I R spectroscopy हमारे पास होती है उसमें पर्टिकुलर हमारे पास दो मोशन होते हैं मेन, तो दो मोशन हमारे पास होते हैं। एक तो हमारे पास क्या होता है? स्ट्रेचिंग हमारे पास होता है, एक तो हमारे पास क्या होता है? स्ट्रेचिंग होता है, और एक हमारे पास क्या होता है? बेंडिंग हमारे पास होता है। इसको मैं क्लियरली बता देती हूँ एक बार, जस्ट अ वन मिनट। देखो हमारे पास जो I R spectroscopy होती है उस I R spectroscopy में हमारे पास क्या होता है? दो मोशन होते हैं मेन। एक तो हमारे पास क्या होता है? स्ट्रेचिंग मोड हमारे पास होता है जिसमें हम क्या करते हैं? स्ट्रेच करते हैं। एक हमारे पास क्या होता है? बेंडिंग मोड होता है जिसमें हम क्या करते हैं? बेंड करते हैं मॉलिक्यूल्स को, ठीक है। एक हमारे पास स्ट्रेचिंग होता है, एक हमारे पास बेंडिंग होता है। यानी I R spectroscopy जो होता है उसमें दो टाइप के मोशन होते हैं, एक स्ट्रेचिंग होता है, एक बेंडिंग होता है। स्ट्रेचिंग में भी हमारे पास दो टाइप होते हैं, एक हमारे पास क्या होता है? सिमेट्रिक होता है हमारे पास, और एक हमारे पास क्या होता है? एसिमेट्रिक हमारे पास होता है, ठीक है। बेंडिंग में भी हमारे पास दो होते हैं, एक हमारे पास आउट ऑफ प्लेन होता है, एक हमारे पास क्या होता है? इन प्लेन होता है। तो इस तरह से I R spectroscopy जो होती है उसमें चार टाइप्स के मोशन होते हैं। स्ट्रेचिंग होता है हमारे पास, एक एक स्ट्रेचिंग हमारे पास होता है, एक हमारे पास बेंडिंग होता है, ठीक है। स्ट्रेचिंग में दो टाइप हो जाएंगे, सिमेट्रिक स्ट्रेच हो जाता है, फिर एसिमेट्रिक स्ट्रेच हमारे पास हो जाता है। बेंडिंग में भी हमारे पास क्या होता है? आउट ऑफ प्लेन बेंडिंग होती है, और एक हमारे पास इन प्लेन बेंडिंग होती है। तो चार हमारे पास मोशंस होते हैं। इन चार, ये चार हमारे पास क्या होते हैं?
वाइब्रेशनल एक्टिविटी होती हैं, चार वाइब्रेशनल हमारे पास स्ट्रेचिंग बाइंडिंग, ये हमारे पास चार मोड्स इससे मिल सकते हैं, यानी फोर वाइब्रेशन मोड हमारे पास होने चाहिए किसी भी मॉलिक्यूल्स में। लेकिन ये क्या बात कर रहा है, ये हमने बता दिया कि आईआर स्पेक्ट्रोस्कोपी में हमारे पास क्या होते हैं, चार वाइब्रेशन मोड होते हैं। तो चार वाइब्रेशन मोड होने चाहिए किसी भी मॉलिक्यूल के, क्योंकि इसमें एक मोड इसका आ गया, एक इसका आ गया, एक इसका, एक इसका, मतलब टोटल फोर हो जाते हैं हमारे पास। टोटल फोर वाइब्रेशन मोड आने चाहिए आईआर स्पेक्ट्रोस्कोपी के अंदर। लेकिन ये किसकी बात कर रहा है, सीओ टू की बात कर रहा है, क्योंकि सीओ टू के अंदर जो सिमेट्रिक स्ट्रेचिंग होती है, हम इसको इधर से भी स्ट्रेच कर रहे हैं, इसको हम इधर से भी स्ट्रेच कर रहे हैं सेम से। इसको हमने इधर से भी स्ट्रेच किया, इसको हमने इधर से भी स्ट्रेच किया। हम क्या कर रहे हैं, सिमेट्रिक स्ट्रेचिंग कर रहे हैं। सिमेट्रिक स्ट्रेचिंग से वैसे भी इसकी क्या होती है, डायपोल मोमेंट इसकी क्या हो जाती है, ज़ीरो हो जाती है। जब आईआर स्पेक्ट्रोस्कोपी में पढ़ा पढ़ा है कि डायपोल मोमेंट में चेंज जो होता है that must be not equal to zero, यानी डायपोल मोमेंट में चेंज आना चाहिए जब हम वाइब्रेशन करते हैं। ये है इसकी क्वालिटी, ठीक है। तो जो हमारे पास वाइब्रेशन मोशन होते हैं, उन वाइब्रेशन मोशन में जो हमारे डायपोल मोमेंट है वो चेंज होनी चाहिए। लेकिन जब हमें ये पता है कि इसका डायपोल मोमेंट की डायरेक्शन ये होती है, इसके डायपोल मोमेंट की डायरेक्शन ये होती है, तो दोनों दोनों ऑक्सीजन एटम जो होती है वो oxygen atom more electronegative element, तो इसके डायपोल की डायरेक्शन ये होती है और इस ऑक्सीजन के डायपोल मोमेंट की डायरेक्शन ये होती है, तो एक दूसरे को क्या कर देती है, कैंसिल आउट कर जाती हैं। कैंसिल आउट करने के कारण इनकी सी ओ टू मॉलिक्यूल के अंदर क्या होती है, ज़ीरो डायपोल मोमेंट होती है। नहीं, सी ओ टू मॉलिक्यूल जो हमारे पास होता है उसके अंदर क्या होती है, ज़ीरो डायपोल मोमेंट होती है। जब उसमें डायपोल मोमेंट ज़ीरो ही होती है तो आप अगर उसको सिमेट्रिकली स्ट्रेच भी करोगे दोनों साइड से, आप क्या करोगे, इधर भी इसको स्ट्रेच करोगे, इधर भी इसको स्ट्रेच करोगे, तो इसकी डायपोल मोमेंट में तो चेंज क्या आ रहा है, ज़ीरो आ रहा है। इसका मतलब जो हमारे टोटल फोर वाइब्रेशन मोड थे उसमें से जो हमारा सिमेट्रिक मोड होता है वो क्या हो जाता है, हमारा कैंसिल आउट हो जाता है, क्योंकि जो सिमेट्रिक मोड हमारे पास होता है उस सिमेट्रिक मोड में चेंज इन डायपोल मोमेंट हमारी ज़ीरो होती है। तो जो बाकी हमारे थ्री वाइब्रेशन मोड होते हैं वो हमारे क्या होते हैं, एक्टिव होते हैं। इसलिए जो हमारे सी ओ टू मॉलिक्यूल होता है उस सी ओ टू मॉलिक्यूल के अंदर हमारे I R mode जो एक्टिव होते हैं, जो I R mode हमारे एक्टिव होते हैं वो कितने होते हैं हमारे पास, थ्री होते हैं। तो I R molecule यानी I R spectroscopy में सी ओ टू के सिर्फ थ्री मोड्स जो होते हैं वो एक्टिव होते हैं, सिर्फ थ्री मोड्स इसके एक्टिव होते हैं। कौन कौन से, एक तो हमारा एसिमेट्रिक मोड एक्टिव होता है, उससे भी डायपोल मोमेंट में चेंज आएगा। एक हमारे पास आउट ऑफ प्लेन बेंडिंग होता है, एक हमारे पास इन प्लेन बेंडिंग होता है। इनसे भी क्या होता है, इनसे भी जो इसकी मैग्नेटिक मोमेंट होती है उसमें चेंज आता है, तो इसके थ्री आंसर हो जाएगा। अब ये पूछा है इसने क्या दिया था, इसको ए डॉट है, ए डॉट बी क्रॉस सी, ये वेक्टर्स प्रोवाइड किए गए हैं। जब तुम्हारे पास कोई भी दो वेक्टर्स आपस में क्या है मल्टीप्लाई में, कोई भी दो वेक्टर्स आपस में मल्टीप्लाई में, जैसे ये दो वेक्टर आपस में मल्टीप्लाई में गिवन होते हैं, तो क्या करोगे आप, बी क्रॉस सी है, अब क्या कर दोगे, ए क्रॉस बी कर दोगे, दैट इज़ योर आंसर. तो ए क्रॉस बी हो जाएगा हमारे पास और सी हमारा क्या हो जाएगा, बाहर हो जाएगा। That is the answer, that is answer हो जाएगा। जब भी आपके कोई भी दो ऑपरेटर्स या कोई भी दो वेक्टर्स आपस में क्या है मल्टीप्लाई में प्रेजेंट होते हैं और थर्ड हमारा क्या है वेक्टर फ्री है, यानी ए वेक्टर हमारा यहाँ पर फ्री होता है, तो आप क्या करोगे, इसका आंसर निकालने के लिए आप क्या करोगे, ए क्रॉस बी आप कर दीजिए एंड डॉट सी आपका आंसर बच जाएगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन हम पढ़ते हैं, इसका आंसर हमारे पास क्या हो जाएगा, फर्स्ट हो जाएगा। इसका आंसर क्या हो जाएगा हमारे पास, फर्स्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखो हमारे पास, देखो इस क्वेश्चन का आंसर देखते हैं। जब भी तुम्हारे पास बॉन्ड ऑर्डर की बात की जाती है तो मैं आपको सिंपल ट्रिक बताती हूँ, अगर आप नहीं भूल पाते हो या भूल जाओ, मुझे नहीं पता क्या है आपका, ठीक है। जिसका भी, जिसके ऊपर भी पॉजिटिव चार्ज होता है उसका सबसे ज़्यादा बॉन्ड ऑर्डर होता है। कोई भी आप एग्जाम्पल ले लेना, ये ओ टू हो जाएगा और ये ओ टू नेगेटिव हो जाएगा। समझ रहे हो मेरी बात? जो जिस स्पीसीज, अगर तुम्हारे पास होमोडायटमिक स्पीसीज होती है, अगर आपके पास क्या होती है, होमोडायटमिक स्पीसीज होती हैं, तो जिस स्पीसीज के ऊपर पॉजिटिव चार्ज होता है उसका बॉन्ड ऑर्डर सबसे ज़्यादा होता है। ये मैं आपको ट्रिक्स बता रही हूँ, क्योंकि इतना टाइम नहीं है हमारे पास, कल ही आपका एग्जाम है, तो मुझे ये वीडियो अपलोड भी करनी है, तो मुझे थोड़ा जल्दी जल्दी बनाना है और आपको ट्रिक्स बताने हैं ताकि आप ईजिली क्वेश्चन को सॉल्व कर सकें। तो आप मेरा ये बात ध्यान रखना, इसमें क्या पूछा गया, बॉन्ड ऑर्डर इसने पूछा है, तो बॉन्ड ऑर्डर में आपको सिर्फ इतना ही ध्यान रखना है कि जिस स्पीसीज पे पॉजिटिव चार्ज होगा उसका क्या होगा, बॉन्ड ऑर्डर ज़्यादा होगा, क्योंकि इसमें हमने इलेक्ट्रॉन्स निकाल दिए हैं और जब हम इलेक्ट्रॉन्स निकाल देते हैं तो हमारा जो बॉन्ड ऑर्डर होता है वो बढ़ जाता है, क्योंकि हम इलेक्ट्रॉन्स कहाँ से रिमूव करते हैं, एंटी बॉन्डिंग से रिमूव करते हैं, और एंटी बॉन्डिंग से अगर हम इलेक्ट्रॉन्स रिमूव करेंगे तो उसमें हमारा बॉन्ड ऑर्डर क्या करता है, बढ़ जाता है। और जब हम इलेक्ट्रॉन्स ऐड कर देते हैं तो हमारा बॉन्ड ऑर्डर क्या होता है, वो डिक्रीज हो जाता है। ये मैं आपको एम ओ टी डायग्राम से आपको समझा पाऊँगी क्लियरली, लेकिन अभी इतना टाइम नहीं है, नेक्स्ट को भी पढ़ाएंगे हम आपको एम ओ टी, ठीक है। अब इसमें क्या पूछा हुआ है इन्होंने, इन्होंने सबसे पहले आपसे क्वेश्चन में पूछा है, देखो सिक्स क्वेश्चन को पूछा है, मायोग्लोबिन है, हीमोसाइनिन है और विटामिन है। देखो हीमोसाइनिन से आपको याद रखना है कि उसमें क्या प्रेजेंट है, कॉपर एलिमेंट, मतलब कॉपर का जो कॉपर है एलिमेंट वो प्रेजेंट है। और मायोग्लोबिन जैसे हीमोग्लोबिन है वैसे ही मायोग्लोबिन है, अगर हीमोग्लोबिन में आयरन प्रेजेंट होता है तो मायोग्लोबिन में भी क्या है, आयरन प्रेजेंट होगा। और विटामिन बी को ट्वेल्व तो तुम शुरू से पढ़ते आ रहे हो, जितने भी विटामिन्स होते हैं, विटामिन बी ट्वेल्व वाले विटामिन्स होते हैं उनके अंदर हमेशा ही कोबाल्ट मिलता है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपके पास, आयरन हो जाएगा, कॉपर हो जाएगा एंड then cobalt हो जाएगा। तो ये हमेशा याद रखना, चाहे तुम्हारे पास एच बी हो चाहे तुम्हारा एम बी हो, यानी हीमोग्लोबिन हो चाहे मायोग्लोबिन हो, उनमें हमेशा क्या होता है, आयरन होता है। और विटामिन बी ट्वेल्व वाले जितने भी टैबलेट्स होते हैं उनके अंदर सिर्फ क्या होता है, कोबाल्ट प्रेजेंट होता है। और हीमोसाइनिन से याद रखना है, साइनिन के अंदर हमेशा क्या होता है, कॉपर प्रेजेंट होता है। ये तुमने स्ट्रक्चर्स भी पढ़ी होंगी पहले। अब देखो इसमें इस क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है, सेवन्थ में पूछ रहा है कि charge transfer correct order of wavelength of the halide to metal charge transfer. इसने क्वेश्चन पूछा है मेटल का ट्रांसफर, इसने उन्होंने क्या किया, मेटल चार्ज ट्रांसफर बैंड की बात करें, यानी halide to metal charge transfer की बात कर रहा है ये। छोटी सी बात याद रखो, मेटल और आयोडीन का जो बॉन्ड होता है, मेटल और ब्रोमीन का जो बॉन्ड होता है, मेटल और क्लोरीन का जो बॉन्ड होता है, सबसे वीकेस्ट बॉन्ड कौन सा है, मेटल और आयोडीन का बॉन्ड, क्योंकि आयोडीन का साइज बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाता है जिससे बॉन्ड लेंथ जो है वो हमारी बढ़ जाएगी। ये बात तुम्हें याद रखना है। तो जो भी हमारे पास आयोडीन प्रेजेंट है, आयोडीन का साइज़ बहुत ज़्यादा बड़ा होता है जिससे बॉन्ड लेंथ हमारी क्या होगी, बढ़ जाएगी। बॉन्ड लेंथ अगर हमारी वीक हो जाएगी तो ये बॉन्ड हमारा वीक हो जाएगा और आयोडीन से इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र बहुत ज़्यादा ईजी हो जाएगा। लेकिन आयोडीन और क्लोरीन के बीच में क्या होता है, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होता है, इसमें से क्लोरीन जो है वो खुद ही इलेक्ट्रॉन्स खींच लेगा। और हमें क्या, हमसे क्या पूछा गया, met ligand to metal charge transfer, electron पहली बात तो ये ध्यान रखो, जितने भी तुम्हारे पास लीगेंड्स होते हैं मेटल्स, जितने भी मेटल्स के साथ लीगेंड्स ज्वाइंटेड होते हैं, सबसे पहले ये देखो कि कौन सा वीकली वीक इलेक्ट्रोनेगेटिव है। जो वीक इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा वही इलेक्ट्रॉन्स ट्रांसफ़र करेगा, क्योंकि अगर ज़्यादा इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप कोई भी लगा होगा, कोई भी ऐसा हेलोजन है जो बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग हो, मेटल से इलेक्ट्रॉन खींच लेगा। और हमें क्या करना है, ligand to metal charge transfer की बात हो रही है, तो वो लीगेंड जो वीक, जिसकी वीक इलेक्ट्रो विड्रॉइंग पावर है वही इलेक्ट्रॉन्स डोनेट करेगा, क्योंकि अगर विड्रॉइंग पावर बहुत ज़्यादा होगी तो वो इलेक्ट्रॉन्स को क्या करेगा, खींच लेगा। और हमें क्या करना है, इलेक्ट्रॉन्स डोनेट करें। क्वेश्चन में यही पूछा है, halide to metal charge transfer पूछा है, तो इसमें halide to metal charge transfer वही ज़्यादा स्ट्रॉन्गली, मतलब जो मेटल आयोडीन के साथ जो है ये आयोडीन इसको ईजिली इलेक्ट्रॉन्स ट्रांसफर करेगा, क्योंकि ये क्या होता है, वीक इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप इस इफेक्ट होता है, वीक इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी होती है इसकी, ठीक है, in comparison to chlorine. Chlorine क्या होता है, एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग, वो सारे इलेक्ट्रॉन्स खींच लेगा। और हमें क्या करना है, ligand to metal charge transfer की बात होती है, तो यहाँ पर आयोडीन जो है वो ईजिली इलेक्ट्रॉन्स को क्या करेगा, डोनेट करेगा। इसलिए हमारा जो मेटल आयोडीन का जो कॉम्प्लेक्स होगा उसकी लैम्डा मैक्स सबसे ज़्यादा होगी, क्योंकि उसके अंदर ट्रांजिशन होगा और जब ट्रांजिशन होगा तो हमारी इंटेंसिटी अच्छी आएगी, उसकी वेवलेंथ ज़्यादा आएगी, ठीक है। तो ऑप्शन देख लेना इसका कौन सा हो जाएगा, थर्ड सबसे पहले आएगा इस, थर्ड सबसे पहले आएगा इसका, ये बी ऑप्शन हो जाएगा इसका आंसर, बी ऑप्शन हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये जो तुम्हारा क्वेश्चन का एग्जांपल है दैट इज और फेवरोस्की अरेंजमेंट है। किसी को अगर डिटेल में पढ़ना है तो जाके पढ़ लीजिए कि फेवरोस्की अरेंजमेंट रिएक्शन क्या होती है। तो फेवरोस्की जो अरेंजमेंट रिएक्शन होती है उसका एग्जांपल है, इसका सिंपल सा आपको ध्यान रखना है, मैं ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करूँगी। इसमें क्या होता है, कार्बोनिल ग्रुप के एक साइड में क्या होना चाहिए, अल्फा हाइड्रोजन्स प्रेजेंट होने चाहिए, और एक साइड में क्या होता है, अल्फा हेलोजन्स प्रेजेंट होने चाहिए। देखो यहाँ पे अल्फा क्या है, क्लोरीन प्रेजेंट है हमारे पास, क्या है अल्फा क्लोरीन प्रेजेंट, और यहाँ पर क्या है अल्फा हाइड्रोजन है। तो कार्बोनिल ग्रुप जो होता है वो सेंटर में प्रेजेंट होता है, उस कार्बोनिल के एक साइड में क्लोरीन प्रेजेंट होगा, एक साइड में उसमें अल्फा हाइड्रोजन प्रेजेंट होगा। तो उस टाइम पे जब भी बेस डाला जाएगा तो हमेशा फेवरोस्की अरेंजमेंट रिएक्शन होगी, और फेवरोस्की अरेंजमेंट रिएक्शन से हमेशा क्या होता है, फाइव मेंबर्ड प्रोडक्ट तुम्हारा बनता है। फाइव मेंबर्ड जो रिंग होती है वो हमेशा प्रोडक्ट बनता है, और उसमें जो कायरल कार्बन जो इसने शो कर रखा है, यानी जो क्लोरीन होती है, क्लोरीन कार्बन जहाँ पर प्रेजेंट होती है, जो क्लोरीन कार्बन जहाँ पर प्रेजेंट होती है, ये हम बात करें, ये इस कार्बन की हम बात करें तो ये कार्बन आपको हमेशा कहाँ मिलेगी, इस एस्टर ग्रुप के साथ में मिलेगी हमेशा, या फिर उससे नेक्स्ट कार्बन एटम मिलेगा। और इसमें हमेशा जो प्रोडक्ट होता है दैट इज़ एस्टर हमेशा फाउंड होता है। इसमें प्रोडक्ट हमेशा क्या होता है, एस्टर। वैसे भी आप ढूंढ सकते हो। मैं आपको ट्रिक्स बता रही हूँ इस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे है, तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के आपको ध्यान रखना है हमेशा फाइव मेंबर रिंग की फॉर्मेशन होती है। फाइव मेंबर रिंग आप ढूंढोगे सबसे पहले ऑप्शन में, इनमें फाइव मेंबर रिंग तुम्हारे पास बन रही है। दूसरा इसमें प्रोडक्ट क्या बनता है, हमेशा एस्टर इसमें क्या बनता है, प्रोडक्ट बनता है, और एस्टर इसमें हमेशा ही प्रोडक्ट बनेगा। दूसरी बात आपको क्या ध्यान रखनी है इसमें, जो तुम्हारी ये क्लोरीन वाली जो कार्बन एटम होती है ये हमेशा क्या होती है, तो एस्टर वाली कार्बन मिलेगी आपको, या फिर हमेशा कहाँ मिलेगी, ये रही, ये क्या बोल रही हूँ मैं, कहाँ चला गया, हम्म, जो आपकी ये क्लोरीन वाली कार्बन होती है या तो आपको क्या मिलेगी, एस्टर ग्रुप के एडजेसेंट में मिलेगी या फिर एस्टर ग्रुप से नेक्स्ट मिलेगी। ये आपका आंसर हो जाएगा थर्ड ऑप्शन, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास आता है नाइन्थ क्वेश्चन। देखो ये हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारे पास है, this particular is your example of Beckmann fragmentation reaction. This is your Beckmann fragmentation reaction हमारे पास है ये, या फिर बैकमैन रीअरेंजमेंट रिएक्शन हमारे पास है। तो इस रीअरेंजमेंट रिएक्शन में आपको एक बात ध्यान रखनी है कि इसमें क्या होता है, हाइड्रोक्सिल अमीन आपको गिवन होगा। This is your hydroxyl amine, carbon के साथ क्या है यहाँ पर डबल बॉन्ड है और ओ एच ग्रुप है, that is और हाइड्रोक्सिल अमीन ग्रुप होता है, यानी अमीन ग्रुप के साथ में क्या है ओ एच ग्रुप प्रेजेंट है, यानी अमीन ग्रुप है, कार्बन डबल बॉन्ड नाइट्रोजन है, तो carbon, carbon double bond nitrogen है और उसके साथ क्या है ओ एच ग्रुप है। इस ग्रुप को ध्यान से देखो, कार्बन डबल बॉन्ड नाइट्रोजन है और साथ में क्या गिवन है एसिडिक कंडीशन है, एच पॉजिटिव आयंस तुम्हें गिवन होते हैं। इसमें सिर्फ आपको एक ही बात ध्यान रखनी है कि हमेशा प्रोडक्ट जो बनेगा आपका क्या बनेगा, अमाइड बनेगा। देखो इसमें भी अमाइड बन रहा है और इसमें भी अमाइड बन रहा है। तो अब आपको ऑप्शन चूज़ करना है कि आपका ऑप्शन कौन सा आएगा। तो आपको इसमें क्या करना है, ऑप्शन आपको चूज़ करना है। ये भी हमारे पास अमाइड है और ये भी हमारे पास और किसी भी ऑप्शन में हमारे पास अमाइड नहीं है, तो आप उसको कैंसिल आउट कर देना, ठीक है। आप फोर्थ ऑप्शन में देखो, फोर्थ ऑप्शन में ये हमेशा याद रखना है जो हमारे पास टर्शरी अमीन होता है या फिर हमारे पास हायर ऑर्डर का जो अमीन्स होते हैं, टर्शरी है या फिर हमारे पास सेकेंडरी अमीन्स होते हैं, वो हमेशा हमारा क्या होता है, स्टेबल प्रोडक्ट होता है। तो ये वाला जो हमारा अमीन देखो, ये मेरा अमीन कौन सा है, सेकेंडरी अमीन हमारे पास, और ये हमारे पास क्या हो जाएगा, देखो ध्यान से, सेकेंडरी अमीन। एक बात आपको ध्यान दिए, आपको पता चल गया है कि कौन से ऑर्डर का अमीन आपका स्टेबल आएगा, ठीक है। अमाइड ग्रुप में हमेशा याद रखना है कि जिस साइड में इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप ज़्यादा प्रेजेंट है, यानी जिस साइड में कार्बन इलेक्ट्रॉन रिच जिस साइड होगा नाइट्रोजन उसी तरफ अटैच होगा। और इस ऑप्शन में अगर आप ध्यान से देखो, इस ऑप्शन में अगर आप ध्यान से देखो, डी ऑप्शन में, डी ऑप्शन में ध्यान से देखो तो ये नाइट्रोजन एटम जो होता है ऐसे इस पर्टिकुलर रिंग से अटैच होता है। अब रिंग जो होती है वो इलेक्ट्रॉन रिच होते हैं, जो इसको क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा, जो रिएक्शन में हेल्प करेगा। तो आपने वही अमाइड बनाना है, वही अमाइड आपने, उसी अमाइड को आपने बनाना है जिस नाइट्रोजन एटम के साथ क्या होंगे, ज़्यादा इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज अटैच होंगे। अब इधर सिर्फ एक ही कार्बन अटैच है, इधर इधर क्या है, पूरी पूरी रिंग प्रेजेंट है जो इसको इलेक्ट्रॉन्स डोनेट करेगी। तो आपको वही अमाइड बनाना है जिधर क्या होंगी ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स, मतलब जिस साइड में ज़्यादा इलेक्ट्रॉन कंटेंट प्रेजेंट हो उसी साइड में आपको नाइट्रोजन को अटैच करना है। ये तो बहुत ही आसान है, तुम्हारे पास जो डीएनए की चेन है वो प्रोवाइड की गई है। अब तुम्हें देखो कॉम्प्लीमेंट्री बनाना है इसका, तो फाइव डैश का तुम क्या बनाओगे, सिंपल सी बात है थ्री डैश बनाओगे। इधर तुम्हारे पास क्या थ्री डैश, इसका तुम क्या बनाओगे, फाइव डैश बनाओगे। अब ए के अपोजिट क्या होना चाहिए, टी होना चाहिए, और इस टी के अपोजिट क्या होना चाहिए, ए होना चाहिए, और जी के अपोजिट क्या होना चाहिए, सी, सी के अपोजिट जी, और टी के अपोजिट ए होना चाहिए। तो ऐसा ऑप्शन आपको चूज़ कर लेना जहाँ पर ये चीज़ें कॉम्प्लीमेंट है। कॉम्प्लीमेंट्री का क्या होता है, जस्ट अपोजिट वाले को आपने चूज़ करना है। तो टी के अपोजिट क्या हो जाएगा आपका, ए के अपोजिट आपका टी हो गया, टी के अपोजिट ए हो गया है, और फाइव डैश के अपोजिट क्या हो जाएगा, थ्री डैश हो जाएगा, और यहाँ पर थ्री डैश के अपोजिट फाइव डैश हो जाएगा। सी उल्टे पेयरिंग होती है इनकी, आप आसानी से चूज़ कर सकते हो। नेक्स्ट ऑप्शन देखो, जो आप जल्दी जल्दी कर पाओगे सिर्फ मैं वही कराऊंगी। मेरी बात ध्यान सुनो, आपने डिग्री ऑफ फ्रीडम भी पढ़ चुके हो, आप चैप्टर नहीं पढ़ा तो मैं एक बार फिर से एक्सप्लेन कर देती हूँ आपको। देखो डिग्री ऑफ फ्रीडम भी हमारे पास दो टाइप की होती है। अगर हमारे पास लीनियर मॉलिक्यूल होते हैं, लीनियर मॉलिक्यूल होते हैं उसके लिए हमारे पास क्या होती है, थ्री एन माइनस फाइव हमें फॉर्मूला लगाना होता है। और अगर हमारे पास नॉन लीनियर कोई मॉलिक्यूल है जिसकी लीनियर शेप नहीं है, यानी नॉन लीनियर मॉलिक्यूल, उसके लिए क्या होती है हमारे पास three n minus six formula होता है। दिस इज़ योर हमारे पास क्या होता है, टोटल वाइब्रेशन मोड्स हमारे पास होते हैं। ये हम इससे हम क्या निकालते हैं, टोटल वाइब्रेशन मोड निकालते हैं। इससे हम क्या निकालते हैं, टोटल वाइब्रेशन मोड निकालेंगे। तो टोटल वाइब्रेशन मोड निकालने के लिए हमें क्या करना है, अगर लीनियर मॉलिक्यूल हमारे पास गिवन होता है थ्री एन माइनस फाइव कर देंगे, अगर नॉन लीनियर मॉलिक्यूल है तो थ्री एन माइनस सिक्स हम कर देंगे। तो यहाँ से हमारे पास क्या हो जाएगा, टोटल वाइब्रेशन मोड आ जाएंगे। अब आपके पास जो क्वेश्चन है वो आपसे बेंडिंग मोड पूछा है, डोंट वरी मैंने सारे क्वेश्चन पढ़ रखे हैं, ठीक है। ये मैं सोचना कि मैडम क्वेश्चन नहीं पढ़ रही, तो इस ट्वेल्थ क्वेश्चन में इसलिए नहीं पढ़ेगा क्योंकि टाइम वेस्ट हो जाएगा आपका। इस ट्वेल्थ क्वेश्चन में सिर्फ यही पूछा है कि वह बेंडिंग मोड्स बताने हैं आपको, ठीक है। मेरी बात ध्यान सुनो, आपको टोटल पता चल गए हैं, टोटल आपके पास क्या है, टोटल वाइब्रेशन मोड का फॉर्मूला आपको पता चल गया। टोटल में से आप क्या करोगे, टोटल में से आप क्या करोगे, स्ट्रेचिंग मोड निकाल दोगे। टोटल में से आप क्या करोगे, स्ट्रेचिंग मोड निकाल दोगे, तो आपके पास क्या बच जाएंगे, बेंडिंग मोड बचेंगे। तो आपके पास क्या बचेंगे, बेंडिंग मोड बच जाएंगे। तो मेरी बात ध्यान समझ रहे हो, ठीक है। अगर आपको अगर आपके पास टोटल वाइब्रेशन मोड प्रेजेंट है, सिंपल सी बात है, अगर आपके पास टोटल वाइब्रेशन मोड प्रेजेंट है तो टोटल वाइब्रेशन मोड में से आप क्या करोगे, स्ट्रेचिंग मोड जो है वो माइनस कर दोगे, तो आपके पास क्या बचेंगे, बेंडिंग मोड ही बचेंगे। क्योंकि आईआर स्पेक्ट्रोस्कोपी में सिर्फ चार ही मोशन हमारे पास होते हैं, स्ट्रेचिंग होते हैं और बेंडिंग होते हैं। स्ट्रेचिंग के फिर फर्दर दो टाइप थे, सिमेट्रिक और एसिमेट्रिक थे। फिर जो हमारे पास बेंडिंग थे उसके इन और इन प्लेन और आउट प्लेन थे। तो टोटल हमारे पास चार वाइब्रेशन मोड थे, उसमें से हमारे पास क्या होते हैं, तो टोटल में हमने उसको स्ट्रेचिंग में काउंट किया और उसको हमने बेंडिंग में काउंट किया। तो टोटल वाइब्रेशन मोड जो हमारे पास होते हैं उनमें से हम क्या करेंगे, स्ट्रेचिंग मोड को हम निकाल देंगे, तो हमारे पास क्या हो जाएंगे, बेंडिंग मोड आ जाएंगे। जैसे हमारे पास नेक मैं निकाल के दिखाती हूँ, आपके पास तीन चार एग्जाम्पल गिवन है, तो मैं एक एक निकाल के, जैसे वाटर का निकाल के बताती हूँ मैं आपको कि वाटर का कैसे निकालना है। ट्वेल्थ क्वेश्चन हम कर रहे हैं, ठीक है। ट्वेल्थ क्वेश्चन में हमारे पास वाटर है, वाटर का मैं निकाल के बताती हूँ आपको। पहले निकालते हैं टोटल वाइब्रेशन मोड निकालते हैं। टोटल वाइब्रेशन मोड में वाटर क्या है हमारे पास, एक नॉन लीनियर मॉलिक्यूल है। नॉन लीनियर मॉलिक्यूल है, सिंपल सी बात है कि हमारे पास नॉन लीनियर मॉलिक्यूल, इसके लिए हम क्या फॉर्मूला लगाएंगे, थ्री एन माइनस सिक्स हमारे पास लेगा। तो एन क्या बताता है, टोटल नंबर ऑफ एटम्स को बताता है। थ्री एटम्स हमारे पास, तो थ्री मल्टीप्लाई में थ्री हो जाएगा, माइनस का सिक्स हमारे पास हो जाएगा, तो ये हमारे पास थ्री आ जाएंगे। यानी टोटल वाइब्रेशन मोड जो हमारे पास आए हैं दैट इज़ हमारे पास थ्री आए हैं। और जो स्ट्रेचिंग मोड निकालने का फॉर्मूला होता है वो मैंने आपको नहीं बताया, एन माइनस वन होता है, यानी जितने नंबर ऑफ एटम्स प्रेजेंट है उसमें से माइनस वन कर देना है। तो यहाँ से हम क्या निकालेंगे, इसके स्ट्रेचिंग मोड निकालेंगे। इससे हम क्या निकालेंगे, इसके स्ट्रेचिंग मोड निकालेंगे। स्ट्रेचिंग मोड क्या होता है, हमेशा एन माइनस वन होता है। तो इसमें टोटल आइटम कितने हैं, three minus one is equal to two, तो टू आ गए इसके स्ट्रेचिंग मोड। तो स्ट्रेचिंग मोड का फॉर्मूला क्या होता है, एन माइनस वन होता है। तो टोटल नंबर ऑफ एटम्स कितने हैं वाटर मॉलिक्यूल में, थ्री हैं, तो थ्री माइनस वन क्या होगा, टू आ गया। तो स्ट्रेचिंग मोड हमारे पास टू आए हैं और जो हमारे पास टोटल वाइब्रेशन मोड भी हमारे पास क्या बोल रहे हैं स्ट्रेचिंग मोड टू आई है और टोटल वाइब्रेशन मोड हमारे पास थ्री है तो हमें क्या निकालना है? बेंडिंग मोड निकालना है ना? सिंपल सी बात, हमें क्या निकालना है? बेंडिंग मोड हमें निकालने हैं इसके। बेंडिंग मोड अगर हमें निकालने हैं तो हम क्या करेंगे? टोटल वाइब्रेशन मोड हमारे पास है, टोटल वाइब्रेशन मोड माइनस में हम क्या करेंगे? स्ट्रेचिंग मोड जो है उसको हम माइनस कर देंगे। टोटल वाइब्रेशन मोड थ्री आए थे और टू हमारे पास स्ट्रेचिंग मोड थे, तो हमारे पास आंसर क्या आएगा? वन। यानी बेंडिंग मोड जो हमारे पास आएँगे वाटर मॉलिक्यूल के क्या आएँगे? वन आएगा हमारे पास। तो ये हमेशा याद है, टोटल वाइब्रेशन मोड में से हम स्ट्रेचिंग मोड को माइनस कर देंगे तो वो आ जाएगा बेंडिंग मोड, यानी वाटर का हमारे पास क्या आ जाएगा आंसर? वन आ जाएगा हमारे पास। तो ऑप्शन देखो ध्यान से, ए है हमारे पास और डी है, इनमें से आप सेलेक्ट कर लेना, फिर सेकंड का निकालो, फिर थर्ड का, ऐसे तुम्हें फाइंड आउट करना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, जो जल्दी क्वेश्चन हम कर पाएंगे उनको हम करेंगे। देखो फोर्टीन क्वेश्चन बहुत ज़्यादा ईजी है, जो रूट मीन स्क्वायर वेलोसिटी है उनको सबको आप रट लेना। रूट मीन स्क्वायर वेलोसिटी है हमारे पास, ठीक है, रूट मीन स्क्वायर वेलोसिटी है ऑफ मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन और वाटर, ऑक्सीजन और वाटर जो वाटर है क्या, एच टू, एच टू और ऑक्सीजन का जो हमने रूट मीन स्क्वायर वेलोसिटी निकाल लेंगे, उसका फॉर्मूला होता है हमारे पास, रूट लेते हैं और वेलोसिटी का स्केयर लेते हैं और उसका मीन भी लेते हैं, उन दोनों का हमने क्या करना है, रेशियो निकाल लेना है। तो रेशियो हम निकालेंगे तो हमारे पास देख लेना है इसका रेशियो क्या आएगा, उसके अकॉर्डिंग आप आंसर लिख देना है इसका, ठीक है। दूसरा देखो जो हमारे पास फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन होते हैं, सेकंड ऑर्डर रिएक्शन, इसमें देखो फिफ्टींथ क्वेश्चन में क्या पूछा है, सेकंड ऑर्डर रिएक्शन तुमसे पूछा गया है। तो सेकंड ऑर्डर रिएक्शन है मेरे ख्याल से ये देखो मोल पर लीटर है हमारे पास, ये मोल पर लीटर तो इसकी कंसंट्रेशन है। The half reaction of the A product होता है, initial concentration of product this and this होती है, find the order of reaction. इसने क्या पूछा, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन पूछा है, तो ये भी आप निकाल लेना है, थोड़ा लंबा पड़ेगा, मैं आपको छोड़ देती हूँ ये क्वेश्चन। हम सिर्फ वही क्वेश्चन पढ़ेंगे जो ईजिली हम कर सकते हैं। बॉडी सेंटर पूछा हुआ है आपको सिक्सटीन क्वेश्चन में, देखो सिक्सटीन क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा, बॉडी सेंटर का पूछा है, तो उसका आंसर आपका एक आएगा, अ, मतलब वन फर्स्ट ऑप्शन आएगा, रूट थ्री बाई टू जो है तुम्हारे बॉडी सेंटर की जो तुम्हारे पास ये आंसर आएगा। बॉडी सेंटर जो है और फेस सेंटर दोनों का रेशियो इसने पूछा हुआ है, तो वो क्या आ जाएगा, root three divide by two आ जाएगा हमारे पास, ठीक है। ये सेवनटीन क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा आसान है, इसमें आपने क्या करना है, ट्रांस इफेक्ट पढ़ लेना है। ट्रांस इफेक्ट अगर आपने पढ़ लिया तो आप इजीली इसको सॉल्व कर लोगे। मैं इसलिए आपको जल्दी जल्दी करवा रही हूँ ताकि आप जल्दी जल्दी इनको क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएँ। आप देखो इसका आंसर जो है सेवनटीन का हमारे पास क्या है, ए आंसर है, क्योंकि फोर्थ वाला जो हमारे पास है ऑप्शन, इसने क्वेश्चन में पूछा है कि सी एल को हमने रिप्लेस करना है पिरिडीन से, तो जो फोर्थ ऑप्शन है उसमें हम क्या कर सकते हैं, सी एल को, सी एल को ईजिली हम रिप्लेस कर सकते हैं, किससे, पिरिडीन से रिप्लेस कर सकते हैं आराम से, क्योंकि हाइड्रोजन जो होता है उसका क्या होता है, ट्रांस इफेक्ट जो होता है वो ज़्यादा होता है। उसके लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले वो सीरीज़ पढ़नी होगी और तभी मैं आप इसका क्वेश्चन का आंसर कर पाओगे। तो ट्रांस इफेक्ट के आप सबसे पहले सीरीज़ पढ़ लीजिए। तो इसने क्वेश्चन में ये पूछा है कि कौन सा ऑप्शन में ईजिली जो सी एल है वो पिरिडीन से रिप्लेस हो सकता है, सिर्फ फोर्थ ऑप्शन में हो सकता है क्योंकि फोर्थ में हाइड्रोजन का जो ट्रांस इफेक्ट होता है वो ज़्यादा होता है, इसलिए इसी ऑप्शन में पिरिडीन से वो रिप्लेस हो सकता है, सबसे ज़्यादा हाईएस्ट ये हो जाएगा। अब देखो नाइनटीन्थ क्वेश्चन, देखो हम जल्दी जल्दी पहुंच रहे हैं यहीं पे। तो नाइनटीन्थ क्वेश्चन जो हमारे पास है, इस नाइनटीन्थ क्वेश्चन में क्या पूछा है, एन ओ दिया गया है, ओ टू दिया है या फिर बी टू दिया है और सी टू दिया है। इसमें क्या पूछा है कि कौन से हमारे पास जो क्वेश्चन ये में पूछा है पैरामैग्नेटिक स्पीसीज कौन सा सबसे पहले आप क्या करोगे, जो जो आपके पास स्पीसीज गिवन होती हैं उसके आप इलेक्ट्रॉन्स काउंट कर लीजिए। जैसे एन ओ है हमारे पास, तो नाइट्रोजन में कितने इलेक्ट्रॉन है, सेवन है, और ऑक्सीजन में कितने एटीन है, तो ये कितने हो गए फिफ्टीन, यानी ये पैरामैग्नेटिक स्पीसीज होगी। क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स की पेयरिंग जब करते हो ना तो इवन इवन नंबर की स्पीसीज तो आपस में पेयर करती हैं, तो फिफ्टीन तो कभी भी पेयरिंग नहीं होगी इलेक्ट्रॉन्स की, क्योंकि एक ऑर्बिटल में आप इलेक्ट्रॉन्स को क्या करते हो, ऐसे पेयरिंग करके तो डालते हो, तो एक ऑर्बिटल में एटलीस्ट दो इलेक्ट्रॉन्स तो आएंगे, तो फिफ्टींथ वाला जो इलेक्ट्रॉन होगा फोर्टीन तक आपके पेयर हो जाएंगे, फिफ्टींथ जो इलेक्ट्रॉन आपका वन पेयर रहेगा, इसलिए एन ओ भी आपका क्या हो जाएगा, अनपेयर्ड हो जाएगा, एन ओ अनपेयर्ड हो जाएगा। और अगर आप बोरोन की और कार्बन की क्या नाम है, बोरोन के और जो ऑक्सीजन के आप अगर वो पढ़ोगे, ओ टू है हमारे पास, उसका एम ओ टी डायग्राम अगर आप पढ़ते हो, और बी टू का भी अगर आप एम ओ टी डायग्राम्स पढ़ते हो, यानी मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम अगर आप पढ़ते हो, तो आपको ये पता चलेगा कि इसमें जो पाई म्यू होता है और पाई म्यू होता है, इसमें एक इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होता है। ये हमारे पास क्या है, बी टू की एम ओ टी डायग्राम है। बी टू का जो एम ओ टी डायग्राम होता है उसमें पाई म्यू, पाई म्यू में क्या होता है, एक एक इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होता है। तो that means ये है कि बी टू भी हमारा क्या होता है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होते हैं, इसलिए ये क्या होता है, पैरामैग्नेटिक स्पीसीज होता है। और जो हमारे पास ओ टू होता है उसमें क्या होता है, पाई जी होता है एंड पाई जी, इसमें भी एक एक इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होते हैं, इसलिए ऑक्सीजन एटम जो होती है यानी ओ टू मॉलिक्यूल जो हमारे पास होता है वो भी हमारी पैरामैग्नेटिक स्पीसीज होती है। आप उसकी लास्ट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन तुम देख सकते हो, तो ये भी तुम्हारी क्या होती है, पैरामैग्नेटिक होती है। ओ टू क्या होती है हमारी एक्सेप्शनल होती है। उसी तरह से बी टू होती है, उसमें क्या होता है, pi mu pi mu one one electron unpaired होता है, इसलिए इसका ऑप्शन टू आ जाएगा। एन ओ है, ओ टू है और बी टू है, ये दोनों हमारे पास क्या होती हैं, पैरामैग्नेटिक स्पीसीज होती हैं। अब इसमें देखो ध्यान से नेक्स्ट क्वेश्चन में ट्वेंटी क्वेश्चन में ये पूछा है कि आपकी पैरामैग्नेटिक मोमेंट जो होती है कितनी होती है, फोर पॉइंट नाइन होती है। इसका मतलब क्या है, फोर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं इसमें। अगर किसी की मैं बोलूँ कि पैरामैग्नेटिक मोमेंट अगर किसी की भी फोर पॉइंट नाइन है, फाइव पॉइंट नाइन है, तो इसका मतलब फाइव अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है इसके अंदर। अगर मैं बोलूँ टू पॉइंट नाइन है, इसका मतलब उसमें क्या है, थ्री अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन। ये मैंने क्या लिखे हैं, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स लिखे हैं मैंने यहाँ पे, क्या लिखे हैं, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स। तो कहीं पर भी फोर लिखा है, फाइव लिखा, फर्स्ट डे देखना है, फोर लिखा है, फाइव लिखा है, टू लिखा, तो उतने ही उसमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। अब देखो फर्स्ट क्वेश्चन देखो ध्यान से क्या बोला है, ट्वेंटी का देखो आपने ध्यान से देखो, आयरन इसमें क्या है, मैग्नीज प्लस थ्री दिया है, इसने क्या दिया है, मैग्नीज प्लस थ्री दिया है, मैग्नीज प्लस थ्री इसने दिया है। तो जो हमारे पास मैग्नीज प्लस थ्री है, इसका मतलब मैग्नीज की कन्फिगरेशन क्या होती है, three D five four S two होती है। तो इसमें से तीन इलेक्ट्रॉन निकालोगे, तीन इलेक्ट्रॉन अगर निकाल दिए तो क्या बन गई हमारे पास, थ्री डी फोर कन्फिगरेशन बची। तो इसने बोला है कि इसकी मैग्नेटिक मोमेंट कितनी होती है, फोर होती है। इसका मतलब ये है कि जो मैग्नीज प्लस थ्री हमारे पास है, मैग्नीज प्लस थ्री, उसमें फोर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होने तो आपको उनकी कन्फिगरेशन बतानी है। जब थ्री डी फोर हमारे पास बचता है तो तीनों के तीनों जो हमारे इलेक्ट्रॉन्स हैं वो अनपेयर्ड होने चाहिए। यानी सबसे पहले हमारे पास टी टू जी आता है, उसके बाद हमारा ई जी सेट आएगा। टी टू जी में कितने ऑर्बिटल होते हैं हमारे पास, थ्री ऑर्बिटल होते हैं, और ई जी में कितने होते हैं हमारे पास, दो तो एक यहाँ पे, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे और एक यहाँ पे। तो इस तरह से हमारे पास क्या हो जाएँगे, फोर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हो जाएँगे। हम किसकी बात कर रहे हैं, मैग्नीज प्लस थ्री की। मैग्नीज प्लस में three D five four S two हो जाती है, एक इलेक्ट्रॉन निकाल दोगे, थ्री इलेक्ट्रॉन्स निकाल दोगे, थ्री डी फोर कन्फिगेशन बच जाएगी हमारे पास, क्या हो जाएगी, डी फोर कन्फिगेशन हो जाएगी, जो ऐसे अरेंज होती है। टी टू जी में क्या आ जाएँगे, थ्री इलेक्ट्रॉन्स आ जाएँगे, और जो हमारे पास ई जी होगा उसमें हमारे पास एक इलेक्ट्रॉन आ जाएगा। तो हमारे पास इसमें एन की वैल्यू, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितने हो गए हमारे, फोर हो गया। तो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन अगर हमारे पास फोर हो जाते हैं तो फोर पॉइंट नाइन इसकी क्या है, मैग्नेटिक मोमेंट है। इस तरह से आपकी इसकी कन्फिगेशन बतानी है कि इसमें क्या है, चार अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होंगे तभी हमारे पास मैग्नेटिक मोमेंट हमारे पास क्या होगी, फोर पॉइंट नाइन होगी। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो ध्यान से, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है तुम्हारे पास, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है तुम्हारे पास, आयरन प्लस थ्री दिया है, आयरन क्या दिया है, प्लस थ्री दिया है, और इसकी मैग्नेटिक मोमेंट जो दी है, मैग्नेटिक मोमेंट क्या दिया है हमारे पास, जीरो दिया है। इसका मतलब क्या है, आयरन की पहले कन्फिगेशन देखो हमारे पास ध्यान से, आयरन हमारे पास क्या है, प्लस थ्री है। आयरन प्लस थ्री का मतलब क्या होता है हमारे पास, D five. Iron plus three का मतलब क्या है यहाँ पे, डी सिक्स होती है इसकी, three D six four S two configuration होती है। तो इसमें क्या है, डी फाइव कन्फिगेशन हमारे पास हो जाएगी, डी फाइव कन्फिगेशन हो जाएगी हमारे पास, क्योंकि प्लस थ्री हमने लगा दिया है, तीन इलेक्ट्रॉन्स निकाल दिए तो डी फाइव कन्फिगेशन हो जाएगी। इसने क्या बोला है, सिक्स मैग्नेटिक मोमेंट है, इसकी मैग्नेटिक मोमेंट क्या होती है हमारे सिक्स होती है, यानी पाँच के पाँच इलेक्ट्रॉन्स हमारे पास क्या होंगे, सारे अनपेयर्ड होंगे। ठीक है, अब लास्ट ऑप्शन देखो हमारे पास क्या आया, तो ये हमारे पास सी ऑप्शन आएगा I think इसका सी ऑप्शन को ध्यान से देखो, टी टू जी वन हो जाएगा। तो ये पाँच इलेक्ट्रॉन अनपेयर्ड होना चाहिए, यानी आयरन प्लस थ्री हमने कर लिया है, उसमें पाँच के पाँच हमारे पास क्या होने चाहिए, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होने चाहिए। उसके बाद हमारे पास क्या है, कोबाल्ट प्लस थ्री हमारे पास है, कोबाल्ट प्लस थ्री है, यानी ये क्या हो जाएगी हमारे D six configuration, D six में सारे सारे हमारे क्या होने चाहिए, पेयर्ड होने चाहिए। अगर पेयर्ड होंगे तभी उसकी मैग्नेटिक मोमेंट क्या हो जाएगी हमारे, जीरो हो जाएगी। तो कोबाल्ट प्लस थ्री होते हैं, डी सेवन होता है कोबाल्ट, कोबाल्ट क्या होता है हमारे पास, थ्री डी सेवन होता है, फोर एस टू होता है। कोबाल्ट इसने क्या बोला है, प्लस थ्री में, यानी तीन इलेक्ट्रॉन निकाल दोगे यहाँ से, तीन इलेक्ट्रॉन निकाल दे तो थ्री डी सिक्स बचे और छः के छः इलेक्ट्रॉन हमारे पेयर्ड होने चाहिए, क्योंकि पेयर्ड होंगे तभी तो उसके डायपोल मोमेंट जीरो होगी, तभी तो हमारे पास कन्फिगेशन ये आ जाएगी। तो इसका ऑप्शन हमारे पास थर्ड हो जाएगा, T two G six configuration हो जाएगी, यानी T two G configuration six हो जाएगी, तो छः के छः इलेक्ट्रॉन हमारे पास क्या हो जाएंगे उसमें, पेयर्ड हो जाएंगे। छः के छः इलेक्ट्रॉन हमारे पास क्या हो जाएंगे, पेयर्ड हो जाएंगे ऐसे। तो इसकी मैग्नेटिक मोमेंट क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, और एन यानी अनपेयर्ड नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या हो जाएंगे, जीरो हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो हमारे पास, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है लोवेस्ट मेल्टिंग बॉइलिंग पॉइंट तुमसे पूछा गया है, इसमें कौन से का ऑप्शन आ जाएगा, इसमें सिलिकॉन टेट्राक्लोराइड जो होगा हमारे पास इसमें ऑप्शन हो जाएगा। बॉइलिंग पॉइंट का टॉप टू बॉटम क्या करते हैं, इंक्रीज करते हैं बॉइलिंग पॉइंट को, ठीक है। नेक्स्ट पूछा है इसने ऑक्सीडेटिव एडिशन रिएक्शंस के बारे में पूछा है, ट्वेंटी टू क्वेश्चन का पूछा है, ऑक्सीडेटिव एडिशन रिएक्शंस के बारे में पूछा है। ये बात ध्यान से सुनो, ऑक्सीडेटिव एडिशन, इस रिएक्शन का नाम क्या है, ऑक्सीडेटिव एडिशन, यानी तुमने क्या करना है, ऑक्सीडेशन करना है और लिगेंड्स का क्या करना है, एडिशन करना है। तो ऑक्सीडेटिव एडिशन में आपको क्या करना है, लिगेंड्स का एडिशन करना है। तो ऑक्सीडेटिव एडिशन रिएक्शन के अंदर आपको क्या करना है, मेटल का ऑक्सीडेशन करना है। आपको क्या करना है, मेटल का क्या करना है, ऑक्सीडेशन करना है। प्लस चार्ज आएगा मेटल के ऊपर, प्लस चार्ज मेटल के ऊपर तभी आएगा जब आप उसका ऑक्सीडेशन करोगे। तो आपने पहला रिएक्शन क्या करना है, ऑक्सीडेशन करना है। दूसरा आपने क्या करना है, एडिशन ऑफ लिगेंड करना है, यानी लिगेंड्स जो होते हैं वो अपने इसमें ऐड कर रहे हैं। That is और ऑक्सीडेटिव एडिशन रिएक्शन। क्वेश्चन यही पूछ रहा है कि ऑक्सीडेटिव एडिशन रिएक्शन फास्ट किसमें होगा। तो आप मेटल, उसी मेटल को आप ऑक्सीडाइज करोगे ना जिस मेटल के पास इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बहुत ज़्यादा होगी, और लिगेंड्स को आप तभी ऐड कर पाओगे जिस मेटल के पास इलेक्ट्रॉन्स डेंसिटी बहुत ज़्यादा होगी। तो आपने ऑप्शन चूज़ करना है जो ईजिली ऑक्सीडेटिव एडिशन रिएक्शन करता है। तो फर्स्ट में ध्यान से देखो हमारे पास क्या है, इसको ध्यान से देखो, इरिडियम क्लोरीन तुम्हारे पास है, तुम्हारे पास ऑप्शन में क्या दिया है, फर्स्ट ऑप्शन में से चूज़ करना आपको दोनों, मतलब जो पेयर गिवन है उसमें से आपको चूज़ करना है। देखो सेकंड ऑप्शन में क्या देखो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगा है और इसमें क्या है, इरिडियम है, क्लोरीन है और एक पी बेस्ड लिगेंड, मतलब इन दोनों में डिफरेंस जो है वो सीओ का है। सीओ क्या है तुम्हारा इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप। तो सेकंड पेयर में क्या है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है। अगर मेटल में से आप इलेक्ट्रॉन खींच लोगे तो मेटल एडिशन कैसे करेगा, मेटल का ऑक्सीडेशन कैसे होगा अगर इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगा देंगे तो। तो फर्स्ट पेयर को अगर ध्यान से देखोगे तो इसमें क्या लगा हुआ है, एक इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगा, that is C O. Second pair में इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग सी ओ लगेगा, वो मेटल के पास से क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन्स खींच लेगा। जब मेटल के पास से सारे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी जो है अगर वो खींच लेगा तो सिंपल सी बात है, मेटल का जो एडिशन रिएक्शन होता है, मेटल के पास जो लिगेंड्स का एडिशन होता है वो पॉसिबल नहीं हो पाएगा, क्योंकि मेटल की जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है वो ख़त्म हो जाएगी। मेटल अपने इलेक्ट्रॉन्स डोनेट करेगा तभी तो कोई लिगेंड उसके पास आके अटैच होगा। तो फर्स्ट पेयर में क्या हो जाएगा तुम्हारे पास, फर्स्ट आंसर हो जाएगा ये, क्योंकि इसके पास कोई इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप नहीं है। फिर तुम्हारे पास जो थर्ड ऑप्शन है इसमें क्या लगा हुआ है, ध्यान से देखो, जो हमारा सेकंड पेयर होता है उसमें ध्यान से देखो, सेकंड पेयर में हमारे पास क्या होता है, तीन इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप हमारे पास लग जाते हैं इसमें, तीन क्लोरीन ग्रुप हमारे पास इसमें लग जाते हैं, इसलिए हमारे पास क्या आ जाएगा इसमें थर्ड ऑप्शन आ जाएगा हमारा। ठीक है, ये हमारे पास आंसर हो। इसी तरह से आप इसको देख लेना। ट्वेंटी थ्री के अंदर तुम्हारे पास आंसर क्या हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ऐसा सेकंड इसलिए होता है क्योंकि टॉप टू बॉटम जाते हैं, हमारे पास जो सीजियम होता है उसका आयनिक करेक्टर इंक्रीज हो जाता है और कार्बोनेट जो हमारे पास होता है वो आयनाइज हो जाता है। टॉप टू बॉटम जाते हो तो आयनिक करेक्टर इंक्रीज करता है, मेटल्स का आयनिक करेक्टर जो होता है वो इंक्रीज करता है और जो मेटल होता है वो बहुत ज़्यादा क्या हो जाता है, आयनाइज हो जाता है। मेटल का आयनिक करेक्टर जो होता है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है। तो टॉप टू बॉटम क्या होती है, सोल्यूबिलिटी जो होती है, सोलूबिलिटी जो होती है वो क्या होती है, इंक्रीज होती है। तो ये बात याद रखना है। टॉप टू बॉटम जाते हो एस ब्लॉक के अंदर, अगर तुम अगर तुम एस ब्लॉक के अंदर टॉप टू बॉटम जाते हो, एस ब्लॉक के अंदर जब भी तुम टॉप टू बॉटम जाओगे तो हमेशा सॉल्युबिलिटी इंक्रीज करती है, क्योंकि उसका आयनिक करेक्टर इंक्रीज होता है, आयनाइज हो जाएगा, पॉजिटिव और नेगेटिव आयंस में ये आयनाइज हो जाएगा, इसलिए ईजिली वाटर के अंदर ये सॉल्युबलाइज हो जाएंगे। इसलिए ये ऑर्डर बिल्कुल सही है, बाकी सारे गलत, आप ध्यान से देख लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन तुम्हारे पास ये वाला जो क्वेश्चन है ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन जो होता है वो एग्जाम्पल होता है। इसमें मेटाक्लोरो यानी पर एसिड तुम्हें गिवन है, that is your per acid, per acid given है। पर एसिड सबसे पहले क्या करेगा, इपोक्सीडेशन करेगा। मैं आपको हिंट दे देती हूँ इस रिएक्शन में हो क्या रहा है, इपोक्सी इपॉक्सीडेशन करता है, यानी जो हमारे पास ये ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन है, इसमें सबसे पहले क्या होगा, जो हमारे पास डबल बॉन्ड होगा उसका क्या होगा, सबसे पहले इपॉक्सीडेशन होगा, क्योंकि इसमें क्या डाल रखा है हमने, पर एसिड डाल रखा है। पर एसिड से हमेशा क्या होता है, डबल बॉन्ड का क्या होता है, इपॉक्सीडेशन होता है। डबल बॉन्ड पे क्या हो जाता है, इपॉक्सीडेशन होगा, और इपॉक्सीडेशन होने के कारण फिर हमने क्या डाल रखा है, एसिड डाल रखा है, तो ये जो लोन पेयर इलेक्ट्रॉन ये हाइड्रोजन के पास चले जाएंगे और जो हमारे पास ओ एच ग्रुप होगा वो ओपन अप हो जाएगा, और जो ये तुम्हारे पास इपॉक्साइड होगा वो कीटोन में कन्वर्ट हो जाएगा। सिंपल सा रिएक्शन है, कुछ भी नहीं करना है। सबसे पहले आपने क्या करना है, डबल बॉन्ड का जो इपॉक्सीडेशन है वो आपने करना है, ये आपके पास गिवन होता है। तो यह जो आपके पास डबल बॉन्ड, सबसे पहले आपने इसका क्या करना है, इपॉक्सीडेशन करना है, ठीक है। फिर क्या हमने एच एच पॉजिटिव तो दे ही रखा है क्योंकि एसिडिक कंडीशन होती है, इलेक्ट्रॉन्स के पास चले जाएंगे तो ये बॉन्ड ऐसे ओपन हो जाएगा और यहाँ से ये इलेक्ट्रॉन्स क्या होगा, डोनेटेड हो जाएंगे, यानी आपके पास क्या होगा, कीटोन की फॉर्मेशन हो जाएगी और साथ में जो इपॉक्साइड वाला होगा ये आपके पास ओ एच में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये रिएक्शन होगा जस्ट आपके पास, ठीक है। तो जो ओ एच ग्रुप आपके पास होता है वो कीटोन में कन्वर्ट हो जाएगा और जो इपॉक्साइड आपके पास प्रेजेंट होता है ये आपके पास ओ एच ग्रुप में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इसका आंसर आप देख लेना, I think it's second option हो जाएगा इसका आंसर, इसका आंसर आपके पास सेकंड हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या होता है, इसने पूछा है शील्डिंग, ये मैं केमिकल शिफ्ट मैं बता चुकी हूँ कि जो जो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप अगर आपके पास कोई प्रेजेंट होता है, अगर आपके पास कोई भी इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप प्रेजेंट होता है तो वो हमेशा क्या करता है, डी शील्डिंग करता है, उससे हमेशा क्या होती है, डी शील्डिंग। अगर आपके पास कोई भी प्रोटॉन प्रेजेंट है, अब जैसे ऑक्सीजन के पास जो हमारे पास प्रोटॉन है, ऑक्सीजन के पास जो सी एच थ्री है आपके पास, इसके प्रोटॉन्स की हम बात करेंगे, ऑक्सीजन का एक इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, ये क्या है, एक इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप, और इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप हमेशा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी अपनी तरफ खींच लेगा। जब वो अपने तरफ इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को अपनी साइड खींच लेगा तो सिंपल सी बात है उस टाइम पे क्या हो जाएगी, डी शील्डिंग हो जाएगी। और डी शील्डिंग अगर होती है तो हमारा जो सिग्नल आता है वो हमेशा क्या आता है, डाउन फील्ड का सिग्नल आता है। जब हमारा सिग्नल डाउन फील्ड का आता है तो सिंपल सी बात है जो उसकी वैल्यू होगी एन एम आर के जो स्पेक्ट्रम हमारे पास है उस एन एम आर के स्पेक्ट्रम में जो हाइड्रोजन्स होते हैं वो हाइड्रोजन कैसा सिग्नल देंगे, हायर, हायर जो केमिकल शिफ्ट है उसका क्या होता है, बढ़ जाता है। हमें ये पता है कि जो भी हमारे पास डाउन फील्ड के सिग्नल होते हैं फिर डी शील्ड प्रोटॉन्स होते हैं उनके केमिकल शिफ्ट की वैल्यू क्या होती है, सबसे ज़्यादा होती है। इसलिए ओ सी एस थ्री का जो प्रोटॉन हमारे पास होता है, ओ सी एस थ्री के जो हमारे पास प्रोटॉन होते हैं इनका केमिकल शिफ्ट जो होता है वो आता है थ्री पॉइंट एट समथिंग उनका केमिकल शिफ्ट आता है। तो सबसे ज़्यादा हमारे पास क्या होगी, एक्स वाले प्रोटॉन्स की होगी, उसके बाद हमारे पास क्या होगा, वाई वाले प्रोटॉन्स की होगी, X Y Z. I think C option आ जाएगा आपके ट्वेंटी फाइव का। लेकिन अगर ध्यान से देखो सी नहीं आना चाहिए इसका, जो हमारे पास वाई वाले प्रोटॉन्स हैं वो क्या है, वाई वाले प्रोटॉन्स जो होते हैं बिल्कुल एक तो ट्रिपल बॉन्ड के साथ में प्रेजेंट हैं। वाई वाले जो हमारे पास प्रोटॉन्स प्रेजेंट है, वाई वाले प्रोटॉन को ध्यान से देखो, ये हमारे पास क्या है, वाई वाले प्रोटॉन जो ऑक्सीजन एटम के साथ भी प्रेजेंट है और वो ट्रिपल बॉन्ड का भी इलेक्ट्रॉन इस पर लग रहा है। तो जो हमारे पास डी ऑप्शन होगा इसका, ये आंसर होगा, हाँ यही है इसका ऑप्शन। वाई जो है वो हमारे पास क्या है, ज़्यादा डी शील्डेड है। वाई वाले हमारे पास क्या है, ज़्यादा डी शील्डेड हैं, क्योंकि वो ट्रिपल बॉन्ड से भी अट्रैक्ट हो रहे हैं, ट्रिपल बॉन्ड भी जो है उसके इलेक्ट्रॉन्स को विड्रॉ कर रहा है और ऑक्सीजन भी उसके इलेक्ट्रॉन्स को विड्रॉ कर रहा है। दैट्स वाई उसका आंसर हमारे पास क्या आ जाएगा, डी आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो हमारे पास ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन आ जाता है। ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन को अगर हम ध्यान से देखेंगे तो ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन में हमारे पास क्या दिया हुआ है, ग्लूकोज ने दिया एक दो तीन चार पाँच और छः। ये कौन सा क्वेश्चन है, एक दो तीन चार पाँच छः। ये क्वेश्चन बिल्कुल डायरेक्ट गिवन है आपके, जाके ऑर्गेनिक की मॉडर्न पब्लिकेशन जाके देखना, उसमें बिल्कुल डायरेक्टली आंसर दिया हुआ है। ग्लूकोज का B R two S two के साथ रिएक्शन करना है। सबसे पहले तुम्हारे पास क्या ब्रोमीन वाटर का रिएक्शन कर रहे हो, सबसे पहले क्या होगा, ऑक्सीडेशन रिएक्शन होगा। ऑक्सीडेशन हो गया वो क्या हो जाएगा, कार्बोक्सिल ग्रुप में कन्वर्ट हो जाएगा। जो सी एच ओ ग्रुप होगा यानी सी एच ओ ग्रुप जो होगा, ग्लूकोज का जो सी एच ओ ग्रुप होगा वो ऑक्सीडाइज हो जाएगा, कार्बोक्सिल ग्रुप में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड देन उसके बाद उसका क्या हो जाएगा, पेरोक्साइड से इसका डीहाइड्रोलिसिस हो जाएगा। And then you will get your answer B answer आ जाएगा इसका। फिर इसका आंसर क्या आ जाएगा, बी इसका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट नेक्स्ट हमारे पास जो क्वेश्चन है यहाँ पर, दिस इज़ पर्टिकुलर, हमारे पास इस पर्टिकुलर रिएक्शन में सबसे पहले हमारे पास क्या होता है, जब भी कोई कीटोन गिवन होता है उस कीटोन का आपने क्या करना है, सबसे पहले एस्टर में कन्वर्ट करना है। उस कीटोन को आपके किसमें कन्वर्ट कर दोगे, एस्टर में कन्वर्ट कर दोगे, या ये इस रिएक्शन को बोलते हैं बेयर्स विलिगर रिएक्शन इसे कहा जाता है। इसको हम क्या बोलते हैं, बेयर्स विलिगर रिएक्शन इसे कहा जाता है। जब भी आपके पास कोई भी कीटोन गिवन होता है, जब भी आपके पास कोई भी कीटोन गिवन होता है उस कीटोन को आपने एस्टर में कन्वर्ट कर देना है। तो बेयर्स विलिगर रिएक्शन में क्या होता है, कोई भी पर एसिड का आप रिएक्शन कराओगे किसी भी कीटोन के साथ, वो कीटोन जो है वो एस्टर ग्रुप में कन्वर्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले आपने वही करना है कि जो आपके पास कीटोन ग्रुप प्रेजेंट है उसके बीच में आप क्या लगा दोगे, ऐसे ऑक्सीजन लगा दोगे, दैट इज़ your ester बन जाएगा। फिर तुम्हारे पास जो ओ एच ग्रुप आपके पास प्रेजेंट है, यहाँ पे जो ओ एच ग्रुप प्रेजेंट है इसके लोन पेयर इलेक्ट्रॉन क्या करेंगे, इस ऑक्सीजन पे अटैक कर देंगे, ये ऐसे बाहर निकल जाएगा। तो इससे आपका प्रोडक्ट क्या आ जाएगा, ए आंसर आ जाएगा इसका आपका। बहुत आसान है, कुछ भी नहीं है। इस ओ एच ग्रुप के जो इलेक्ट्रॉन्स है वो यहाँ पर अटैक करेंगे, इसके बीच में यहाँ पर ऑक्सीजन आ जाएगी। This is Baeyer Villiger reaction. ये हमारे पास देखो ट्वेंटी एथ क्वेश्चन जो हमारे पास है, ट्वेंटी एट जो क्वेश्चन है हमारे पास क्या है, बेंजाइन मैकेनिज्म से रिएक्शन होगा। ये क्या होगा, सिंपल बेंजाइन मैकेनिज्म से रिएक्शन होगा। अगर तुम्हारी जो नाइट्रोजन एटम यानी पिरिडीन जो है उसकी मेटा पोर्शन में अगर क्लोरीन प्रेजेंट होता है तो उसके दो प्रोडक्ट बनेंगे, एक पैरा पोर्शन पे एन एच टू ग्रुप आ जाएगा और एक क्लोरीन जहाँ पर प्रेजेंट है वहीं पर एन एच टू ग्रुप आ जाएगा। That is simple addition elimination reaction को कहा जाता है, एडिशन एलिमिनेशन रिएक्शन इन्हें कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन तो सिंपल एसिडिटी का, ये तो तुम अपने आप भी कर सकते हो, जहाँ पर भी बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप प्रेजेंट है, जैसे ये है सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ये है, तो सबसे पहले हमारे पास क्या आएगा, थर्ड, थर्ड जो है सबसे ज़्यादा एसिड हो जाएगा, सारे ऑप्शंस में गिवन है। सबसे वीकेस्ट एसिड क्या हो जाएगा तुम्हारे पास, एसीटोन। तो सेकंड ऑप्शन देख लो, सेकंड ऑप्शन किसमें है, इसमें है और बी में है। अब ध्यान से देखो, थर्ड सबसे ज़्यादा एसिडिक हो जाएगा तुम्हारे पास, उसके बाद तुम्हारे पास क्या आना चाहिए, फर्स्ट।
ये कौन सा है? थर्ड सबसे ज़्यादा एसिडिक हो गया हमारे पास, उसके बाद हमारे पास फ़र्स्ट एसिडिक आएगा, क्योंकि जो मिथेनॉल होता है उससे मिथेनॉल जो होता है वो ज़्यादा एसिडिक होता है एरोमेटिक के कंपैरिजन में। तो जो फोर्थ जो हमारे पास थर्ड आएगा, थर्ड के बाद हमारे पास क्या आएगा? थर्ड के बाद हमारे पास फ़र्स्ट आएगा। तो आई थिंक सी ऑप्शन होना चाहिए ट्वेंटी नाइन का हमारे पास, ट्वेंटी ट्वेंटी नाइन का हमारे पास क्या आएगा? थर्ड ऑप्शन आएगा। उसके बाद लेस एक्सट्रैक्ट जो हमारे पास टेस्ट होता है, उसके अंदर नाइट्रोजन एक्सट्रैक्ट करने के लिए टेस्ट होता है हमारे पास। जो लेस एक्सट्रैक्ट टेस्ट होता है वो नाइट्रोजन को एक्सट्रैक्शन के लिए होता है, वो जो हमेशा सोडियम साइनाइड की फॉर्म में प्रेजेंट होता है। सिर्फ इतना कर लीजिए, इतना ही काफ़ी है। कल एग्जाम है। All the best for your exam. Thank you so much.